सो फाइनली आज हमारे गेम के अंदर आने वाला है OB44 का पैच अपडेट एंड हर एक पैच अपडेट की तरह इस पैच अपडेट में भी गेम के अंदर बहुत सारे चेंजेस होने वाले हैं। एंड आज के वीडियो में मैं आप लोगों को उन्हीं चेंजेस के बारे में बताने वाला हूँ, तो वीडियो काफी ज्यादा इन्फॉर्मेटिव रहने वाला है, सो वीडियो में एंड तक बने रहना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अभी अपडेट ड्रॉप होते ही आप लोगों को गेम के अंदर जो सबसे बड़ा एक चेंज देखने को मिलेगा कि मेगा ड्रैक नाम का एक नया इवेंट रन होने वाला है आज से। एंड इस इवेंट के साथ आप लोगों को बी आर एंड सी एस में काफी सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। बात करें अगर बीआर मोड के चेंजेस की, तो बीआर में आप लोगों को सारे बॉस फिर से रिटर्न देखने को मिलेंगे जिनको समन करके आप लोग मार सकते हो। अभी एक बॉस को मारने के बदले आप लोगों को एक मेगा ड्रैग पॉइंट मिलेगा। ऐसे ही तीन बॉस को मारने के बाद आप लोगों को टोटल तीन मेगा ड्रैग पॉइंट मिलेंगे। एंड उसके बाद नेक्स्ट जो बीआर मैच आप लोग बुया करोगे उसके बाद आप लोगों को मेगा ड्रैग के सामने लिया जाएगा, जहां पे आप लोगों को उसको फाइट करके डिफीट करना होगा। एंड उसके बदले में आप लोगों को बीआर के अंदर ट्वेंटी एक्स्ट्रा रैंक पॉइंट देखने को मिलेगा, जो कि सीरियस रैंक पुशर के लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है। तो अभी दूसरे चेंज में बात कर लेते हैं सीएस के अंदर आप लोगों को जो चेंजेस देखने को मिलेंगे। तो सीएस के अंदर बेसिकली आप लोगों को अब से नॉर्मल एयर ड्रॉप नहीं मिलेगा, आप लोगों को ऊपर एक ड्रैगन मिलेगा जिसके ऊपर अगर आप लोग फायर करते हो तो ये ड्रैगन जो है अपने हाथ से एक एयर ड्रॉप छोड़ के जाएगा। अभी ये एयर ड्रॉप के अंदर आप लोगों को नॉर्मली गन्स तो मिलेंगे ही, साथ में दो नए आइटम्स देखने को मिलेंगे, जिनमें से पहला है ये ड्रैगन फ्रीज, जो नॉर्मल फ्रीज से थोड़ा सा अलग है। इसको जब आप लोग फेंकते हो ये तीन बार बाउंस करके एनिमीज को डैमेज करेगा। एंड दूसरा रहने वाला है ये ड्रैगन स्प्रिंटर नाम का नया टाइप का शू, जिसको यूज करके अगर आप लोग दौड़ते टाइम दो बार टैप करोगे अपने जंप बटन को, then आप लोग हवा में भी स्प्रिंट कर पाओगे। मतलब बेसिकली आप लोगों को दौड़ते टाइम एक जंप बूस्ट मिल जाएगा। तो अभी बात कर लेते हैं चेंजेस नंबर थ्री के बारे में। एंड ये रहेगा कि गेम के अंदर आप लोग अब से जैसे कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करते हो, जैसे कि अपने टीममेट्स को रिवाइव कराना या फिर किसी क्लच सिचुएशन को निकालना, उसके बाद आप लोगों को काफी सारे नए फीडबैक देखने को मिलेंगे जो कि इन गेम आप लोगों को मोटिवेट करने का काम करेगा। तो अभी चेंज नंबर फोर में बात कर लेते हैं नए रोल सिस्टम की। तो गेम के अंदर आपका मेनली जो रोल रहता है, जैसे कि अगर आप लोग स्नाइपर के साथ बहुत सारे किल्स करते हो, then match के बाद आप लोगों का जो स्नाइपर वाले रोल का पॉइंट है वो इंक्रीज होगा एंड आपके प्रोफाइल के अंदर स्नाइपर वाले रोल का लेवल अप होता रहेगा। अब इसके बाद से कोई भी अगर आप लोगों के आईडी को स्पेक्टेट करता है तो वहां पे रैंक एंड एम्बलम के पास में ही आप लोगों का जो रोल रहेगा वो भी डिस्प्ले करेगा। साथ ही में आप लोग अगर किसी टीममेट को इनवाइट करने जाते हो तो वहां पे उनका कितना स्ट्रीक है वो भी दिखाएगा, जिस हिसाब से आप लोग अपने टीम को भी रेडी कर सकते हो। तो अभी बात कर लेते हैं चेंज नंबर फाइव के बारे में, जो कि पर्सनली मुझे काफी अच्छा लगा है। सो काफी सारे ऐसे प्लेयर्स होते हैं जो कि माइक ऑन करके नहीं खेल पाते हैं एंड ऐसा होता है कि फाइट के टाइम पे वो परफेक्टली एनिमी का लोकेशन आपको प्रोवाइड नहीं कर पाते हैं। इसलिए अपडेट के बाद से एक ऐसा फीचर आएगा, जैसे आप लोग कोई भी गोली फायर करते हो तो आप लोगों को एनिमी हेयर का एक बटन मिलेगा जिसको टैप करते ही जहां पे आपने गोली फायर किया था वहां पे मार्क आ जाएगा। तो इसके बाद से आप लोग माइक ऑफ रख के भी अपने टीममेट के साथ अच्छे से कोऑर्डिनेट कर पाओगे।
तो अभी बात कर लेते हैं हमारे नेक्स्ट चेंजेस या फिर कह लो नए ऑप्शन के बारे में जो रहने वाला है गेमिंग स्टेटस। अब इससे आप लोग जो है तीन ऑप्शन में चेंज कर सकते हो। सबसे ऊपर रहेगा रेडी टू टीम। जब आप लोग रेडी टू टीम करके रखोगे, अगर कोई भी आपको इनवाइट करता है आप लोग डायरेक्टली उसके टीम में घुस जाओगे। उसके बाद फिर रहेगा नॉर्मल, मतलब आप लोग लॉबी में खड़े रहोगे, कोई भी अगर आपको इन्वाइट करता है आप लोग एक्सेप्ट करके उसके टीम पे जा सकते हो। एंड एक रहेगा do not disturb, जिसको ऑन करने से अगर आपको कोई इनवाइट भेजता है तो उसका इनवाइट जो है डायरेक्टली रिजेक्ट हो जाएगा। तो अभी बात कर लेते हैं नेक्स्ट चेंज के बारे में। एंड ये रहेगा कुछ नए ऑटो मैसेजेस ऐड किए जाएंगे। सो अभी के टाइम पे जब आप लोग बी आर रैंक खेलते हो तो जैसे आप लोग कोई भी आर्सेनल की परचेस करते हो तो वहां पे लिखा हुआ आता है go for the arsenal and आपके टीममेट्स को नोटिफाई कर दिया जाता है। सो ऐसे ही अपडेट के बाद से अगर आप लोग रिवाइवल पॉइंट को चार्ज करने जाते हो या फिर डिफेंस एयर ड्रॉप को चार्ज करने जाते हो तो आपके टीममेट्स को नोटिफाई कर दिया जाएगा। तो अभी बात करें अगर नेक्स्ट चेंज की, तो ये रहने वाला है हमारे गेम के अंदर आने वाला नेक्स्ट कैरेक्टर, जिसका नेम रहने वाला है काइरोस। अभी ये एक पैसिव कैरेक्टर होगा। तो बात कर लेते हैं इसके एबिलिटी की। तो इसके एबिलिटी में टोटली दो मोड्स आप लोगों को मिलेगा। जो नॉर्मल मोड रहेगा वहां पे ये हर सेकंड दो ईपी रिजेनरेट करेगा। एंड जैसे ही आपका ईपी बार फुल हो जाता है, मतलब 200 ईपी अगर आपके पास हो जाता है तो इसका जो कैरेक्टर मोड है वो दूसरे मोड में शिफ्ट हो जाएगा। एंड उसके बाद से ये हर सेकंड पांच ईपी कंज्यूम करेगा। एंड एनिमी के ऊपर अगर आप लोग उस ड्यूरेशन में फायर करते हो तो आप लोग एनिमी के ऊपर काफी ज्यादा आर्मर पेनिट्रेशन डील करोगे, साथ ही में एनिमी का जो शील्ड रहता है उसके ऊपर भी एक्स्ट्रा डैमेज डील कर पाओगे। एंड ये सेकंड वाला मोड तब तक एक्टिव रहेगा जब तक आपका ईपी एकदम जीरो नहीं हो जाता है। अगर आपका ईपी फिर से जीरो हो जाता है तो ये फिर से अपने नॉर्मल मोड में आएगा एंड हर सेकंड दो ईपी करके रीजनरेट करता रहेगा। तो अभी बात कर लेते हैं नेक्स्ट चेंज के बारे में। एंड ये रहने वाला है हमारा अपग्रेडेबल ऑग। सो अभी के टाइम पे अगर आप लोग किसी भी गन को अपग्रेड करने जाते हो तो आप लोगों को अपग्रेड चिप परचेस करना पड़ता है, बट ये ऑग जो है थोड़ा अलग तरीके से अपग्रेड होने वाला है। सो ऑग को अपग्रेड करने के लिए आप लोगों को ऑग के साथ एनिमीज को डैमेज करना पड़ेगा। एंड जितना ज्यादा आप लोग एनिमीज को डैमेज डील करोगे आप लोगों को जो है अपग्रेड चिप मिलता जाएगा ऑग का। एंड ऐसे ही डैमेज डील कर करके आप लोग जो है ऑग को तीन चिप का कर सकते हो। अभी इसका अपग्रेड चिप आप लोगों को नॉर्मली नहीं मिलेगा, आप लोग बस इसको डैमेज डील करके ही ले सकते हो। बाकी इसी के साथ आप लोगों को जो है प्लाज्मा गन इसके बाद से बीआर मोड के अंदर देखने को मिलेगा। तो अभी बात कर लेते हैं वेपन एडजस्टमेंट की। तो दो गन को इस अपडेट में बफ किया जा रहा है एंड ये है वेक्टर एंड एमपी5, जहां पे वेक्टर का मैगजीन इंक्रीज किया जा रहा है एंड एमपी5 का डैमेज। बाकी नर्फ में आप लोगों को टोटल तीन गन में नर्फ दिखने को मिलेगा, जिनमें से पहला है ट्रोगॉन, जिसका आप लोगों को डैमेज एंड रेंज कम होता हुआ दिखेगा। साथ ही में बाइजन, जिसका आप लोगों को डैमेज एंड मैगजीन कम होता हुआ दिख जाएगा। एंड उसके बाद है चार्ज बस्टर, जिसको तो बहुत ज्यादा नर्फ किया जा रहा है।
अभी सबसे पहले चार्ज बस्टर का डैमेज कम किया जा रहा है, उसके बाद इसको जो आप लोग चार्ज करते हो उसका टाइम इंक्रीज किया जा रहा है। साथ ही में चार्ज करने के बाद जितने टाइम तक ये चार्ज रहता है उसका ड्यूरेशन कम किया जा रहा है। एंड उसके बाद चार्ज बस्टर पकड़ के आप लोग जब भागते हो उस टाइम पे आपका मूवमेंट स्पीड भी कम किया जा रहा है। तो चार्ज बस्टर को अपडेट के बाद बहुत ज्यादा नर्फ किया जा रहा है। अभी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना आप लोगों को ये चेंजेस पसंद आया या फिर नहीं। तो अभी बात कर लेते हैं नेक्स्ट चेंज के बारे में। एंड ये रहने वाला एक नया पास जिसका नाम होने वाला है ईवो एक्सेस या फिर ई पास, आप लोग जो भी बोलो। अभी इसको परचेस करने के लिए आप लोगों को सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल मिलेगा, जहां पे आप लोग तीन दिन, सात दिन या फिर तीस दिन के लिए इसको परचेस कर सकते हो। अभी परचेस करते टाइम आप लोग जितने ज्यादा दिन के लिए परचेस करोगे उतना ज्यादा पैसा देना पड़ेगा। एंड इसको परचेस करने के बाद आप लोगों को जो ईवो गन्स है उनका ट्रायल देखने को मिलेगा। साथ ही में आप लोगों को कैरेक्टर स्किल्स का ट्रायल मिलेगा, पेट स्किल का ट्रायल मिलेगा। साथ ही में आप लोगों को पता होगा जो वी बैज आता है वैसे आप लोगों के प्रोफाइल के पास में ई बैज आएगा। एंड आप लोग जो मैसेजेस करोगे गिल्ड में या फिर अपने फ्रेंड्स के साथ, वहां पे मैसेज के आसपास एक बॉर्डर सा बना हुआ आएगा, मतलब एकदम पूरा हाईलाइटेड टेक्स्ट में रहेगा। साथ ही में आप लोगों के फ्रेंड लिस्ट में अभी 200 बंदे ले सकते हो। अगर आप लोग इस पास को परचेस करते हो तो आप लोग 300 बंदे ले पाओगे। एंड इसी के साथ में आप लोगों को वीकली लाइट करके भी एक नया मेंबरशिप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो अभी बात कर लेते हैं नेक्स्ट चेंज के बारे में। एंड ये रहने वाला है कैरेक्टर स्किल चेंजेस के बारे में। अभी इस अपडेट में सिर्फ एक कैरेक्टर को नर्फ किया जा रहा है जो कि है तात्सुया। अभी के टाइम पे तात्सुया का स्किल कूल डाउन है 45 सेकंड का, अपडेट के बाद से वो 60 सेकंड का हो जाएगा। बाकी बात करें अगर बफ की तो टोटली छह कैरेक्टर को बफ किया जा रहा है, जिनमें से पहला है राइडन। सो अभी के टाइम पे राइडन का जो मकड़ी रहता है वो 30 सेकंड के लिए रहता है, अपडेट के बाद से वो 60 सेकंड के लिए रहेगा। साथ ही में इसका जो कूल डाउन है स्किल का उसको भी कम किया जा रहा है। नेक्स्ट चेंज होने वाला है सैंटिनो कैरेक्टर के अंदर। सो सैंटिनो का आप लोग जो है मैनिक्विन डिप्लॉय करते हो उसका टाइम इंक्रीज किया जा रहा है, मतलब अभी ये मैनिक्विन ज्यादा देर तक रहेगा। साथ ही में सैंटिनो का जो स्किल होता है उसका भी कूल डाउन कम किया जा रहा है। नेक्स्ट चेंज होने वाला है कैरोलिन में। सो अपडेट से पहले कैरोलिन यूज करके भागते टाइम आप लोगों को 14% मूवमेंट स्पीड बूस्ट मिलता था, जो कि अपडेट के बाद 16% होने वाला है। फिर नेक्स्ट चेंज होने वाला है निकिता में। सो निकिता अभी के टाइम पे 20% फास्टर रिलोड करती है, अपडेट के बाद से ये 30% फास्टर रिलोड करेगी। फिर नेक्स्ट चेंज होने वाला है जोसेफ में, जहां पे जोसेफ का अभी के टाइम पे 60 सेकंड का कूल डाउन है, अपडेट के बाद से ये 45 सेकंड का होने वाला है। फिर लास्ट एंड फाइनल चेंज होने वाला है कपिला कैरेक्टर के अंदर, जहां पे कपिला के साथ अभी अगर आप लोग अपने टीममेट को रिवाइव कराते हो तो उसको जो है 80% मूवमेंट स्पीड बूस्ट मिलेगा, जहां पहले सिर्फ 10% का बूस्ट मिलता था। तो अभी बात कर लेते हैं कुछ एक्स्ट्रा चेंजेस के बारे में जो आप लोगों को अपडेट के बाद मिल भी सकता है नहीं भी मिल सकता है, जिनमें से पहला है कि अपडेट के बाद से आप लोग गाड़ी के ऊपर ग्लूअल लगा पाओगे।
जो कि काफी प्रॉब्लम करता था पहले कि कोई भी अगर आपको डैमेज डील करता था तो आप लोग गाड़ी से निकल के वॉल लगाने जाते थे, बट इनवैलिड लोकेशन आ रहा था। सो इसको चेंज किया जा रहा है। साथ ही में अपडेट के बाद से आप लोग गाड़ी में घूमते टाइम ही रिवाइवल पॉइंट को चार्ज कर पाओगे, डिफेंस एयर ड्रॉप को चार्ज कर पाओगे, यहाँ तक कि जो कॉइन मशीन रहता है वहां से कॉइन्स भी आप लोग गाड़ी के अंदर से ही कलेक्ट कर पाओगे। अभी अगर ये चेंज आ जाता है तो गाड़ी वाले और ज्यादा परेशान करने वाले हैं। तो आप लोग बताना आप लोगों को ये चेंजेस पसंद आया या फिर नहीं। तो बस इस पैच अपडेट में आप लोगों को इतने ही मेजर चेंजेस देखने को मिलेंगे। इसके अलावा जो छोटे मोटे चेंजेस होंगे वो आप लोग गेम खेलते टाइम ही देख सकते हो। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। बाकी अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पे सेट करके रखना, जिससे आप लोगों को हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलता है आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ।